Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स देखिए, sharad purnima के लिए आज हम laddu gopal ji की dress बनाने जा रहे हैं। देखिए यहाँ पर मैं तीन और चार नंबर laddu gopal ji के लिए बना रही हूँ, बट ये डिज़ाइन आप किसी भी साइज़ के laddu gopal ji के लिए बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये सेवन इंच डायमीटर का बेस बनाकर रेडी रखा हुआ है। आप जिस भी साइज़ की ड्रेस बनाना चाहते हैं उस साइज़ के आप अपना बेस बनाकर रख लीजिए। तो यहाँ पर मैंने केवल बुकरम के ऊपर ये दोनों साइड लाइनिंग लगाकर इसको रेडी किया है। देखिए अब हमें क्या करना है, इसको हम डबल फोल्ड करके इस तरह से एक मार्किंग कर लेंगे। ये देखिए, इसको हमें बीच से हाफ हाफ डिवाइड करना है। देखिए जो भी आपकी ड्रेस का साइज़ है उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ से यहाँ तक नाप लेंगे और आधा इंच एक्स्ट्रा लेकर हम नेट के कपड़े को कट कर लेंगे। ये देखिए, और देखिए इसको एक बार फोल्ड करके इस तरह से यहाँ से हम अपनी प्लेट्स बनाना स्टार्ट करेंगे। और देखिए प्लेट्स हमें इस मार्क से थोड़ा सा आगे तक बनानी है। ये हमारा सेंटर है और इससे हमें आधा इंच बाहर तक यहाँ तक हमें अपनी ये प्लेट्स कंप्लीट करनी है। ये देखिए, ये बेस को हमने एक साइड नेट लगाकर कंप्लीट कर लिया है। देखिए यहाँ पर हमने ये दो दो इंच के लेस के पीस कट करके रखे हुए हैं। देखिए अब हमें क्या करना है, इनको इस तरह से हमें फोल्ड करना है। देखिए जहाँ तक हमने ये अपना ये बेस बनाया है उसके बाद में जो हमारा खाली स्पेस है वहाँ पर हमें इनको अटैच करना है। तो देखिए इस तरह से हम किनारी से रखते हुए इनको अटैच करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें पास पास ये रखते हुए इस किनारी को यहाँ तक कंप्लीट कर लेना है। देखिए इस तरह फोल्ड करेंगे, ये जो हमारी डिज़ाइन वाली किनारी है ये बाहर की तरफ रहेगी और इनको इस तरह से हमें सिलना है। ये देखिए एक रो हमारी कंप्लीट हो गई है। और देखिए इसको हमने एक बार लेस अटैच करने के बाद में एक सिलाई और लगा दी है, जिससे कि ये लेस निकलेगी नहीं। ये देखिए यहाँ पर हमने ये डबल सिलाई लगाई है। देखिए अब हमें एक राउंड और बनाना है। तो देखिए सेम साइज की हम लेस लेंगे और इसी तरह से हम फोल्ड करेंगे। देखिए अब हमें क्या करना है, ये जो हमारी दोनों लेस है इनके सेंटर में हमें लगाना है।
इस तरह से हमें इसको लगाते हुए एक राउंड और कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए सेकंड रो भी हमारी कंप्लीट हो गई है। और देखिए हर रो में हमें लेस लगाने के बाद में डबल सिलाई लगानी है। अब देखिए इसको हम यहाँ तक कंप्लीट करेंगे। सेम साइज़ की हमारी लेस रहेगी दो इंच की और सेम हमें इसी तरह से लगाना है कि देखिए फ़र्स्ट राउंड में हमने यहाँ से स्टार्ट किया है, सेकंड में हमने इसके सेंटर से स्टार्ट किया है। देखिए फिर से हम उसी तरह से स्टार्ट करेंगे फ़र्स्ट राउंड की तरह। तो हमारा ये जो लेस की जो डिज़ाइन है ये दोनों के बीच में आती जाएगी। देखिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो सेकंड हमारी इसके सेंटर में आएगी। तो हमें इस डायरेक्शन को फॉलो करते हुए इसको कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए ये हमारे फोर राउंड कंप्लीट हो गए हैं। अब हमारा ये लास्ट राउंड है। देखिए लास्ट राउंड में हमें ये दोनों साइड डिज़ाइन बनानी है। इधर से बनाते हुए हमें पूरे राउंड पे ये सेम डिज़ाइन बनानी है। ये देखिए ये पूरा राउंड हमने कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए ये जो हमारी इस साइड की जो किनारी है यहाँ पर हम एक लेस इस तरह से लगाएँगे। देखिए इस तरह से। ये देखिए इधर हमने लेस लगा दी है। देखिए जब हम कान्हा जी को पहनाएँगे तो ये हमारी लेस की किनारी इस तरह से आएगी। देखिए अब हम ये ढाई इंच चौड़ी नेट का कपड़ा लेंगे और देखिए जैसे हम किनारी बनाते हैं डोरी डालने के लिए सेम उसी तरह से हमें इसकी किनारी बनानी है। आधा इंच कपड़ा बाहर रखेंगे डबल फोल्ड करके और इस तरह से सिलाई लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से हमने ये नेट का कपड़ा लगा लिया है। अब हम इसको राइट साइड की तरफ पलटेंगे और देखिए राइट साइड की तरफ पलटकर हमें इसमें डोरी डालनी है। देखिए जितना भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा बाहर की तरफ हमने निकाला था उसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और डोरी डालकर इस तरह से सिलाई लगा देंगे पलटकर। ये देखिए ये किनारी हमने बना दी है और देखिए ये हमने बांधने के लिए डोरी भी डाल दी है। देखिए अब हम laddu gopal ji की चोली बनाएंगे। तो देखिए चोली बनाने के लिए यहाँ पर हमने ये तीन इंच चौड़ी नेट का कपड़ा लिया है और ये हमारी इलेवन इंच लंबी है। देखिए इलेवन इंटू थ्री इंच। देखिए इसको हमें फोर फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से हम इसको फोर फोल्ड करेंगे। देखिए फोर फोल्ड करने के बाद में हम इसके ऊपर इस तरह से लेस लगा देंगे। ये देखिए हमने लेस को लगा लिया है। अब हमें इसको इस तरह बीच से कट कर लेना है।
देखिए कट करने के बाद में हमें इसको क्रॉस में रखना है और देखिए ये जो हमारी लेस है वो हम सेंटर की तरफ रखेंगे और देखिए इसको इस तरह से सेंटर में यहाँ पर एक सिलाई लगाकर अटैच कर देंगे। ये देखिए चोली भी हमने अटैच कर दी है। ये देखिए अब हमें क्या करना है, हमारे पास ये लेस है। देखिए आप अगर ऐसे ही ड्रेस को रखना चाहते हैं तो ऐसे भी आप पहना सकते हैं, बट अगर आप इसके ऊपर पैच वगैरह लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। मुझे थोड़ी हैवी ड्रेस बनानी है इसलिए मैं यहाँ पर ये पैच का भी यूज़ करूँगी। तो देखिए पहले हम ये पैच कट करके अलग-अलग कर लेंगे। देखिए इस तरह की जो लेस होती हैं उनमें हम इस इनको कट करके अलग भी कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर हमने ये पैच अलग कर लिए हैं। देखिए ये जो हमारी सीक्वेंस वाली किनारी है वो हमारी ये बाहर की तरफ निकली रहेगी, बेस से बाहर। देखिए हम सेंटर में ग्लू लगाएंगे। यहाँ पर मैं ग्लू गन का यूज़ कर रही हूँ, अगर आपके पास ग्लू गन ना हो तो आप फैब्रिकल ग्लू का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए पैच हमने पेस्ट कर दिए हैं और देखिए हमारी ये ड्रेस बनकर कंप्लीट हो चुकी है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.